Hello and welcome great academy के ऑनलाइन पोर्टल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है एमडी समी। हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए महाबली योद्धा सीरीज, जिसमें आप लोगों को हम 1500 क्वेश्चंस करवा रहे हैं। ये सारे मोस्ट सेलेक्टिव क्वेश्चंस हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये सारे क्वेश्चन में से मैं ये दावा करता हूँ कि 99% क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे। और जो हम लोग प्रिपरेशंस करवा रहे हैं आप लोगों को, history of indian railways, economics, marketing और सीआरएम, इन सभी के मोस्ट सेलेक्टिव क्वेश्चंस करवाएंगे। और जो बच्चे ये डाउट पूछ रहे हैं कि जनरल साइंस में क्या पढ़ें, कौन से क्वेश्चंस को पढ़ें, उसके लिए भी आप लोग एकदम बेफिक्र हो जाइए। उसके भी सारे मोस्ट सेलेक्टिव क्वेश्चंस करवाए जाएंगे, जिसके, जिससे आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे। तो आप लोग एकदम टेंशन फ्री होके टेस्ट को सीरियसली दीजिए, ताकि अपने आप को जज कर सकें, आपने कितने प्रिपरेशंस अपने अच्छे किए हैं उन सारी चीज़ों को आप समझ सके और अपने क्वेश्चंस करने की एक्यूरेसी को बढ़ा सके। क्योंकि एग्जाम में 2 सेकंड का टाइम मिलेगा, आप लोग को एकदम अच्छे से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है और सभी बच्चों को सिलेक्शन लेके ही आना है। तो चलिए इस सीरीज़ के लिए एकदम आप तैयार हो जाइए। और जो आप लोग कहीं से भी टेस्ट सीरीज़ दे रहे होंगे, अपने आप को जज नहीं कर पा रहे होंगे, इस सीरीज़ से बाहर कुछ भी नहीं आएगा। ये टेस्ट आप लोग दीजिए, इससे आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी और एकदम से आप लोग हर चीज़ को अच्छे से कर पाएंगे। तो चलिए बच्चों, तुरंत कॉपी पेन लेके तैयार हो जाइए। आज हम आप लोगों को इकोनॉमिक्स के क्वेश्चंस देने वाले हैं। आप लोगों को बहुत मज़ा आने वाला है इस टेस्ट सीरीज में। तो जो पहला क्वेश्चन है, when there is a effect on economic activity of an specific country due to import and export, then such economy are called. इसका आंसर है ओपन इकोनॉमी। एक बात इसमें आप लोग ध्यान दीजिएगा, क्लोज्ड इकोनॉमी जो है इसमें इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं आता है, कोई भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट किसी भी प्रोडक्ट की नहीं की जाती है, पर ओपन इकोनॉमी में इंपोर्ट एक्सपोर्ट इंक्लूड हो जाता है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान दीजिएगा, क्लोज्ड इकोनॉमी और ओपन इकोनॉमी। और रविंद्र सर के लेक्चर्स को बहुत ही अच्छे से आप लोग फॉलो कीजिए, उन्होंने हर एक चीज़ के बारे में डिटेल में बताया है। जो भी बच्चे क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पा रहे हैं उन सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट आप अच्छे से कर पाएंगे। और 2 सेकंड का आपको टाइम दिया जाएगा हर क्वेश्चन के लिए, और नंबर जोड़ के हमें ज़रूर बताइएगा लास्ट में, ताकि हम ये आइडिया लगा सके कि और किस किस तरह के क्वेश्चंस आप लोग के लिए लेके आना है। अगला क्वेश्चन है, the removal of prohibitions and hindrance by government is called.
इसका आंसर है लिबरलाइजेशन। तो पहले क्या होता था उन्नीस नाइनटीन नाइन्टी टू से पहले कि किसी भी प्रोडक्ट को बनाने के लिए, छोटी से छोटी पेन हो या साबुन को बनाने के लिए या कोई भी कंपनी खोलने के लिए हमें लाइसेंस की ज़रूरत होती थी। अगर हमें मेरे पास लाइसेंस नहीं है तो हम किसी भी चीज़ का मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर सकते हैं। पर इंडिया ने 1992 में इस सारी बाधाओं को, सारे प्रतिबंधों को हटाया और लिबरलाइज किया और उस समय से सारे प्रोडक्ट्स की मैन्युफैक्चरिंग बहुत तेज़ी से बढ़ गई। अगला क्वेश्चन है, which of the following is a part of World Bank? इसका आंसर है International Bank of Reconstruction and Development. तो बच्चों वर्ल्ड बैंक के बहुत सारे पार्ट्स हैं जिस जो आप लोगों को रविंद्र सर अपने लेक्चर्स में बताएंगे। आप लोग उनके लेक्चर्स को फॉलो कीजिए सीरियसली, हर एक चीज़ आप लोग को क्लियर हो जाएंगी। जितने भी आपके प्रॉब्लम है इकोनॉमिक्स और मार्केटिंग में, जो भी चीज़ें आप फेस कर रहे होंगे, सारी चीज़ें रविंद्र सर बहुत ही रिसर्च करके बना रहे हैं और सारी चीज़ों को आप लोग के लिए ही ला रहे हैं। आपके सारे डाउट्स एग्जाम से पहले क्लियर हो जाएंगे और भरपूर क्वेश्चंस आप लोग को मैं करवा रहा हूं ताकि अपने प्रिपरेशंस को आप बेटर कर सकें। अगला क्वेश्चन है, socialism is a successful achieved successfully achieved because of. इसका आंसर है access socialistic approach in society. तो समाजवादी हर एक सोसाइटी में है, हर एक आदमी किसी न किसी रूप से हर एक की हेल्प करना चाहता है। समाजवादी समाज बनाने के लिए कम, किसी भी गवर्नमेंट कंपनी में हर एक आदमी चाहता है, तो कंपनी भी इसका सपोर्ट करती है और गवर्नमेंट ने भी सपोर्ट किया ताकि सोसाइटी को हम सोशलिस्टिक बना सके, सोशलिज्म उसमें ला सके। तो समाजवादी आज हर जगह है। इस चीज़ को इम्प्रूव करने के लिए लोगों ने भी सपोर्ट किया, कंपनी ने भी सपोर्ट किया और गवर्नमेंट ने भी सपोर्ट किया। तो इस तरीके से सफलतापूर्वक हम उसको अचीव कर पाए। अगला क्वेश्चन है, IMF was established to meet which of the following objectives? इसका आंसर है फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ। तो आईएमएफ जो है, किसी भी कंट्री, कोई भी कंट्री जब इंपोर्ट एक्सपोर्ट करती है तो उन लोगों को एक ट्रेड, ट्रेड एग्रीमेंट पे साइन करना होता है। तो ट्रेड करने के लिए जब कंपनी इंपोर्ट कर रही है तो उसे कुछ ना कुछ एक्सपोर्ट जरूर करना होता है। अगर कोई कंपनी एक्सपोर्ट, कोई कंट्री अगर एक्सपोर्ट नहीं करती है तो देश का विकास रुक जाता है। तो अगर मान लीजिए किसी कम, किसी कंट्री का जीडीपी ठप हो गया है, तो अगर वो अपने इंडस्ट्री को चलाना चाहती है तो उस कंडीशन में आईएमएफ लोन देती है ताकि अपने इंडस्ट्री को वो चला सके। एग्जाम्पल में आप पाकिस्तान को ले लीजिए, वो आईएमएफ के लोन पे ही चल रहा है। और मान लीजिए अगर अपने कंट्री में आपको प्रोजेक्ट्स बनाने हैं तो प्रोजेक्ट्स बनाने के लिए आईएमएफ लोन नहीं देती है, उस केस में वर्ल्ड बैंक आपको लोन देगी। लेकिन आईएमएफ सिर्फ उसी कंडीशन में लोन देगी जब आपके कंट्री का जीडीपी ठप हो जाता है और अपने इंडस्ट्रीज को आप बरकरार रखना चाहते हैं ताकि अपने एक्सपोर्ट्स पे आप ध्यान दे सकें। तो इन सारी चीज़ों के लिए ही आईएमएफ लोन देती है, बाकी चीज़ों के लिए आईएमएफ कभी लोन नहीं देगी। और जो प्रोजेक्ट्स कंट्री में बनाए जाते हैं उसके लिए वर्ल्ड बैंक लोन देगी। इस पॉइंट को आप लोग ध्यान दीजिएगा एकदम अच्छे से, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसमें बच्चे कंफ्यूज होते हैं। अगला क्वेश्चन है, the income of Indians working abroad is. इसका आंसर है इनकम अर्न्ड फ्रॉम अब्रॉड। जैसे मान लीजिए कोई भी व्यक्ति अगर किसी कंट्री में काम कर रहा है, सऊदी, दुबई, अमेरिका, कनाडा, अगर वो वहाँ से पैसा भेजता है तो वो जीडीपी में डायरेक्ट इंक्लूड नहीं किया जाता है, लेकिन जीएनपी कैलकुलेशंस के वक्त उसको ऐड कर लेते हैं। इन सभी चीज़ों के बारे में रविंद्र सर ने अपने सेकेंड लेक्चर में बताया है। जिसको समझ में डिटेल में नहीं आ रहा है वहाँ लेक्चर्स को फॉलो कीजिए, वहाँ आप इसके बारे में डिटेल में समझ सकते हैं। तो बच्चों एकदम आप लोग निश्चिंत हो जाइए, हर चीज़ के बारे में हम लोगों ने डिटेल में बताया है, आप लोग को कोई दिक्कत नहीं होगा। क्वेश्चंस आप जल्दी जल्दी अटेम्प्ट कर पाएंगे। लेक्चर्स को जरूर फॉलो कीजिए और नंबर जोड़ के हमें लास्ट में जरूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन है, census of Indian agriculture is done by. इसका आंसर है प्रोडक्शन मेथड। इसको आप डायरेक्टली याद कर लीजिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, first income committee was established in. इसका आंसर है 1949। तो 1949 में पहला इनकम कमेटी बनाया गया था। इसको एकदम आप लोग डायरेक्टली ध्यान दीजिएगा किस ईयर में बनाया गया था। अगला क्वेश्चन है, the Central Statistical Organisation CSO provides data under a new revised series in which of the base year is taken as. इसका आंसर है 2011 एंड 12। पिछला जो बेस ईयर लिया गया था वो 95 और 96 लिया गया था, 1995 और 96। इस बार 2015 और 16 लेना था, लेकिन 2011 और 12 ले लिया गया।
नहीं गलत।
हाँ,
2005 6 लिया गया ना, पंद्रह सोलह लेना था।
पाँच छः लिया गया है। अच्छा, तो इसका आंसर है 2011 और 12। सबसे पहला जो बेस ईयर लिया गया था वो 1995 और 96 लिया गया था। तो अभी तक टोटल सेवन बेस ईयर लिए गए हैं। इस बार 2015 और 16 को लेना था, लेकिन 2011 और 12 ले लिया गया। और इसको क्यों लिया गया इसके बारे में रविंद्र सर अपने लेक्चर्स में बताएंगे, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा और कोई भी लेक्चर को मिस नहीं करिएगा। अगला क्वेश्चन है डिप्रिसिएशन इज इक्वल टू, इसका आंसर है जीएनपी और एनएनपी। तो डिप्रिसिएशन का मतलब क्या होता है कि जब कोई कंपनी प्रोडक्शन करती है, मान लीजिए कि उसने 100 कार बनाए, तो 100 कार बनाया तो उसको जीडीपी में इंक्लूड कर लिया, लेकिन उस 100 कार में दो कार खराब निकल गया, तो जीडीपी जब वहाँ पे चेक होगा, जब वहाँ पे लोग चेक करेंगे उसको तो देखेंगे दो कार खराब है और उसको कोई खरीद भी नहीं रहा है, तो हमारा वो क्या हो गया, लॉस हो गया। तो डिप्रिसिएशन निकालते वक्त उसको हम अपने लॉस में जोड़ लेते हैं। और अगर किसी कंपनी में कोई मशीन्स ख़राब हो जाती है या कोई रोबोट ख़राब हो जाता है, तो उसके वजह से हमारा कितना टाइम गया, कितना हमारा लॉस हुआ कॉस्ट में, तो उसको भी हम डिप्रिसिएशन में ही जोड़ लेते हैं। अब बताओ अगला अगला क्वेश्चन है which among of the following is a direct tax. इसका आंसर है वेल्थ टैक्स या इनकम टैक्स। इसमें आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। तो टैक्स जो है दो टाइप्स के होते हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। इन दोनों टाइप्स के बारे में और इसके अंदर के और भी जो काइंड्स होंगे, जो उसके स्पेशल टाइप्स हैं, उनके सभी टैक्सेस के बारे में रविंद्र सर अपने लेक्चर्स में बताएंगे, तो आप लोग उसको एकदम नहीं गड़बड़ा गया। अगला क्वेश्चन है which among the following is direct tax. इसका आंसर है वेल्थ टैक्स या इनकम टैक्स। इसमें आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स, इन दोनों टाइप्स के बारे में और इसके और भी जो टाइप्स होंगे उन सभी टाइप्स के टैक्सेस के बारे में रविंद्र सर अपने लेक्चर्स में बताएंगे। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है which among of the following is not direct tax. इसका आंसर है सेल्स टैक्स। तो सेल्स टैक्स जो है डायरेक्ट टैक्स नहीं है, ये इनडायरेक्ट टैक्स है। और जो जीएसटी आप लोग देते हैं किसी भी प्रोडक्ट को खरीदते या बेचते वक्त, वो भी एक तरह का इनडायरेक्ट टैक्स है जो कि सेल्स के अंदर आता है। अगला क्वेश्चन है which among of the following is the largest source of income for central government.
इसका आंसर है डायरेक्ट टैक्स। और डायरेक्ट टैक्स के अंदर इनकम टैक्स से सबसे ज़्यादा पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट को जाता है। और अगर आपको क्वेश्चन आए कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है किस पे टैक्स लगा के और भी पैसा कमाती है, तो दूसरे नंबर पे जो है वो पेट्रोलियम प्रोडक्ट है। पेट्रोलियम प्रोडक्ट पे टैक्स लगा के सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पैसा जाता है सबसे ज़्यादा। तो पहले नंबर पे इनकम टैक्स हो गया और दूसरे नंबर पे पेट्रोलियम प्रोडक्ट। इसको आप लोग एकदम ध्यान रखिएगा ताकि एग्जाम में अगर क्वेश्चन आए तो आप लोग अच्छे से अटेम्प्ट कर सकें। अगला क्वेश्चन है, which of the following is a tax is imposed by state government. State government कौन सा टैक्स लगाती है किस पे? इसका आंसर है इंटरटेनमेंट टैक्स। तो इंटरटेनमेंट पे टैक्स लगता ही है, जैसे मान लीजिए सिनेमा हॉल जो खुलता है उस, उसको इंटरटेनमेंट टैक्स देना होता है। और अगर आपसे क्वेश्चन आए कि सबसे ज़्यादा पैसा किससे कमाती है स्टेट गवर्नमेंट, तो लिकर बिजनेस से सबसे ज़्यादा पैसा कमाती है। शराब में टैक्स लगा के, जिस जो कि एक्साइज ड्यूटी के नाम से जाना जाता है, तो स्टेट गवर्नमेंट जो है एक्साइज ड्यूटी लगा के शराब पे सबसे ज़्यादा पैसा वहाँ से कमाती है। इससे भी अगर आपको क्वेश्चन एग्जाम में इस तरीके का आता है तो आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है और अच्छे से क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। और नंबर्स को जोड़ते चलिए, लास्ट में हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन है, which among of the following is open bank for small industries. छोटे इंडस्ट्री, छोटे छोटे उद्योग जो होते हैं। इसका आंसर है सिडबी। इसको आप लोग डायरेक्टली याद रखिए, स्मॉल बिजनेसेस के लिए, इंडस्ट्रीज के लिए सिडबी जो है एक ओपन बैंक है, जहां से आपको लोन और हर एक चीज़ फैसिलिटी प्रोवाइड कराई जाती है। अगला क्वेश्चन है, which among of the following bank was earlier known as Imperial Bank of India. इसका आंसर है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया जो है 1921 में आया था और 1955 में इसको नेशनलाइज करके नाम चेंज कर दिया गया था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। अगला क्वेश्चन है, when were 14 Indian banks nationalised in, कब नेशनलाइज किया था 14 बैंकों को? इसका आंसर है 1969। और अगर आपसे क्वेश्चन आता है कि और 6 बैंकों का नेशनलाइजेशन कब हुआ था, तो 1980 में और भी 6 बैंकों का नेशनलाइजेशन किया गया था। पहले 14 बैंक्स का किया गया 1969 में, और 1980 में और भी 6 बैंकों का नेशनलाइजेशन हुआ। अगला क्वेश्चन है, नाबार्ड स्टैंड्स फॉर।
इसका आंसर है National Bank of Agriculture and Rural Development. तो जो भी एग्रीकल्चर के लिए लोन दिया जाता है ताकि ग्रामीण विकास हो सके, ये एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के अंदर आता है। ये नॉन प्रॉफिटेबल बैंक है, इससे किसी को, बैंक को कोई भी प्रॉफिट नहीं चाहिए होता है, ये सिर्फ डेवलपमेंट पे ध्यान देती है ताकि ग्रामीण विकास हो सके। और दो, अगर आपको क्वेश्चन आता है कि 2021 में कितना फंड रिलीज किया गया था इस बैंक को ताकि वो लोन दे सके, तो आप लोग इसको एकदम याद रखिएगा, 3000 करोड़। अगला क्वेश्चन है Verghese Kurien is related to. इसका आंसर है व्हाइट रिवोल्यूशन। तो जब भारत में व्हाइट रिवोल्यूशन, व्हाइट क्रांति लाई गई थी, श्वेत क्रांति मिल्क प्रोडक्शन के लिए, जब हम, ताकि हमारा जो भारत है वो मिल्क प्रोडक्शन में सेल्फ सफिशिएंट हो सके, तो इसके जो हेड थे वो वर्गीस कुरियन थे। और अगर आपको ये क्वेश्चन आता है कि कौन सी कंपनी ने इसको लॉन्च किया था, तो अमूल कंपनी, जिसका दूध इंडिया पीता है। अगला क्वेश्चन है blue revolution is related to. इसका आंसर है फिश प्रोडक्शन। तो ब्लू से आप लोग याद रखिएगा, समंदर जो है नीला होता है, तो ब्लू रिवोल्यूशन किसके लिए आया था? फिश प्रोडक्शन के लिए। अगला क्वेश्चन है blue and white revolution is related with. तो इसका आंसर है फिश एंड मिल्क। तो ब्लू जो है हमने पहले ही बताया आपको, ओशियन से याद रखिएगा, ब्लू रिवोल्यूशन जो है वो फिश प्रोडक्शन के लिए किया गया था, और व्हाइट रिवोल्यूशन जो है वो मिल्क प्रोडक्शन के लिए किया गया था। व्हाइट जो मिल्क है वो व्हाइट होता है, इस वजह से व्हाइट रिवोल्यूशन किया गया था मिल्क के लिए, ताकि इंडिया जो है मिल्क प्रोडक्शन में सेल्फ सफिशिएंट हो सके। अगला क्वेश्चन है ब्राउन रिवोल्यूशन इज कॉल्ड। यहाँ पे मिसप्रिंट है, ये ग्रे रिवोल्यूशन क्वेश्चन यहाँ पे होना चाहिए था। ग्रे रिवोल्यूशन इज कॉल्ड, तो इसका आंसर है इंक्रीज इन फर्टिलाइजर प्रोडक्शन। तो फर्टिलाइजर प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए ग्रे रिवोल्यूशन लाया गया था, और ब्राउन रिवोल्यूशन जो है वो लेदर प्रोडक्शन के लिए लाया गया था। इसको आप लोग एकदम ध्यान दीजिएगा, कंफ्यूज नहीं होइएगा। यहाँ पे मिसप्रिंट है। ग्रे रिवोल्यूशन जो है वो फर्टिलाइजर के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए किया गया था, और ब्राउन रिवोल्यूशन जो है वो लेदर के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए किया गया था। तो अगला क्वेश्चन है a short term government security paper is called.
इसका आंसर है ट्रेजरी बिल। जब हम बैंक से लोन लेते हैं तो हम लोग को सिक्योरिटी के तौर पे कुछ देना होता है, जैसे कि ज़मीन का पेपर हो गया या प्रॉपर्टी के पेपर हो गए। लेकिन जब गवर्नमेंट लोन लेती है बैंक से तो एक वो बिल पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का सिग्नेचर करके दे देती है, जो खजाना गवर्नमेंट के पास मौजूद है उसके बेस पे। तो वो एक सिर्फ साइन पे बैंक उसको लोन दे देती है, तो वो ट्रेजरी बिल पास करती है। और हम लोग जो है ट्रेजरी बिल नहीं पास करते हैं, चाहे हम लोग के पास कितना भी खजाना हो, ये बिल सिर्फ गवर्नमेंट ही पास कर सकता है। अगला क्वेश्चन है, in the context of stock market IPO stands for. इसका आंसर है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। जब कोई भी कंपनी स्टॉक मार्केट या शेयर मार्केट में अपने शेयर को लॉन्च करती है तो सबसे पहला स्टेप जो वो लेती है वो इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग है। उस टाइम पे इसके शेयर सस्ते होते हैं, तो जब लोग जब इस पे इन्वेस्टमेंट करेंगे, शेयर्स को खरीदेंगे, तो जिस हिसाब से इन्वेस्टमेंट होगा उस हिसाब से शेयर का वैल्यू अप एंड डाउन होता है। इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, निफ्टी इज एसोसिएटेड विथ। इसका आंसर है एनएसई इंडेक्स, यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज इंडेक्स। तो हमारे इंडिया में दो major types of share market run करते हैं, सेंसेक्स और निफ्टी। तो सेंसेक्स जो है वो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स है और निफ्टी जो है वो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स है। दोनों का अगर हेडक्वार्टर आपके एग्जाम में पूछा जाए कि कहाँ पे है, तो दोनों का हेडक्वार्टर मुंबई में है। और आप लोग एक बात ध्यान दीजिएगा कि नाबार्ड जो है उसका भी हेडक्वार्टर जो है मुंबई में है। अगला क्वेश्चन है, bull and bear are related to which commercial activity. इसका आंसर है स्टॉक मार्केट। तो बुल जो है स्टॉक मार्केट में क्या होता है, जब कोई पर्सन, जब कोई पर्सन किसी भी कंपनी का जब शेयर सस्ता होता है तो वो क्या करता है, उसको खरीद लेता है और लोगों में ये अफवाह फैला देता है कि ये कंपनी बहुत अच्छी है, इस पे इन्वेस्ट करना सही है। तो इस तरीके से लोगों से इन्वेस्ट करवा के मार्केट के, अ, कंपनी के शेयर को बढ़ा देती है। तो जब कंपनी का शेयर बढ़ जाता है तो वो क्या करते हैं, उसको बेच देते हैं, तो अपने वो प्रॉफिट गेन करते हैं। तो इस तरीके के लोगों को बुल कहा जाता है। जैसे कि आप समझ लीजिए जो हर्षद मेहता स्कैम हुआ था वो भी यही करता था, वो एक तरीके का बुल की तरह काम करता था। किसी भी कंपनी को, जो नया कंपनी अपने शेयर को लॉन्च करती थी सस्ते दाम पे, उसको खरीद लेता था और लोगों से इन्वेस्ट करवाता था ताकि उसका वैल्यू बढ़ जाए।
और बाद में वैल्यू बढ़ने के बाद वो बेच देता था। और बियर जो है जस्ट इसका अपोजिट, कोई भी पर्सन जब जब उसकी प्राइस बढ़ी हुई होती है, कोई भी कंपनी के शेयर का वैल्यू बढ़ा हुआ होता है, तो वो लोगों में ये अफवाह फैला देता है कि ये कंपनी ख़राब है, इसे इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। तो शेयर जो है कंपनी का घट जाता है, शेयर वैल्यू घटने लगता है। तो जब सस्ता हो जाता है तब उसको ये खरीद लेते हैं। तो ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं, bull and bear stock market के। 2016 में इससे क्वेश्चन आया था, आप लोग इसको एकदम अच्छे से समझ लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। अगर आपसे कोई एग्जाम में क्वेश्चन आए आप अच्छे से उसको अटेम्प्ट कर सकें। अगला क्वेश्चन है, the consumption of inferior goods decreases when, मतलब सस्ता माल का कंजप्शन घट जाता है कब? इसका आंसर है इनकम इंक्रीजेज। जब इनकम बढ़ जाएगा तो सस्ता माल पे लोग ध्यान नहीं देते हैं, लोग थोड़ा प्रॉफिटेबल चीज़ें खरीदना चाहते हैं, तो सस्ते माल का कंजप्शन इस टाइम पे घट जाता है। अगला क्वेश्चन है, for a goods negative income elasticity and positive price elasticity of demand then the good is, कौन सा गुड होगा? इसका आंसर है जिफेन गुड्स। तो नेगेटिव इनकम इलास्टिसिटी का मतलब हुआ कि लोगों का इनकम कम हो गया और डिमांड्स जो है वो बढ़ गया, और पॉजिटिव प्राइसिंग इलास्टिसिटी का मतलब है कि उसका प्राइस भी बढ़ गया। तो जब किसी भी प्रोडक्ट्स का प्राइस भी बढ़ जाए, डिमांड भी बढ़ जाए और इनकम कम हो जाए तो वो जिफेन गुड्स में आते हैं। जैसे कि ब्रेड हो गया, तो ब्रेड जो है जब उसका प्राइस बढ़ जाएगा, जैसे मान लीजिए बीस रुपये में वो दो रोटी खा सकता है, तो लोग जो जिसकी इनकम कम होगी वो ब्रेड को प्रीफर करेगा, तो ब्रेड जो है वो ज़्यादा प्रीफर करेगा क्योंकि सस्ता पड़ेगा उसको और वो खा सकेगा। और इसी इसके जो सारे गुड्स हैं ये जिफेन गुड्स में आते हैं, क्योंकि जब लोगों का इनकम कम हो जाता है तो वो महंगे प्रोडक्ट्स पे ध्यान नहीं दे पाते हैं, तो रोटी कम खा पाएंगे, ब्रेड्स खाएंगे ज़्यादा खा पाएंगे, तो डिमांड्स जो है बढ़ने लगता है और उसका प्राइस भी बढ़ जाता है, लेकिन लोगों का इनकम जो है वो कम हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो है जिफेन गुड्स में आती हैं। इसके बारे में रविंद्र सर ने डिटेल में बताया भी है, आप लोग लेक्चर्स को ज़रूर से फॉलो कीजिए और एग्ज़ाम्स के लिए एकदम आप लोग तैयार हो जाइए, अच्छे से अच्छे नंबर्स को स्कोर करिए आप लोग। हम ये तैयारी आप लोग को करवा रहे हैं कि क्वेश्चंस आप लोग अच्छे से अटेम्प्ट कर सकेंगे। नंबर्स को जरूर जोड़िएगा, लास्ट में हमें जोड़ के कमेंट बॉक्स में नंबर जरूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन है, there will be increase in price of टमाटर tomato in domestic market if.
कब घट जाता है डोमेस्टिक मार्केट में टमाटर, कब बढ़ जाता है टमाटर का प्राइस डोमेस्टिक मार्केट में, घरेलू मार्केट में? इसका आंसर है export of fresh tomatoes to other countries. जब एक्सपोर्ट होने लगते हैं ज़्यादा मात्रा में टमाटो जो है दूसरे कंट्री में, तो डोमेस्टिक मार्केट में क्या होगा कि टमाटर घट गया, अब उसका प्राइस बढ़ जाएगा। प्राइस बढ़ने से क्या होगा कि कंजप्शन कम होगा, जो लोगों को ज़्यादा टमाटर पर वही खरीदेंगे। तो इस तरीके से किसी भी चीज़ का प्राइस जो है अप डाउन होता है। अगला क्वेश्चन है demand curve of Giffen goods is. इसका आंसर है अपवर्ड राइजिंग। तो डिमांड कर्व जो है जिफेन गुड्स का हमेशा बढ़ता ही जाएगा। सभी बच्चों ने क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर लिया होगा। कमेंट करके अपने नंबर्स आप लोग हमें जरूर बताइएगा, ताकि हमें ये आइडिया लग सके कि आप लोगों के लिए किस तरह के क्वेश्चंस लेके आए हम। Thank you for watching my video. मिलते हैं इस सीरीज के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।